हेलो दोस्तों, मैं एडवोकेट आदर्श हीरा एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल online legal help में। दोस्तों, आज हमारे डिस्कशन का टॉपिक है Adoption. जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं आप लोगों को Adoption के बारे में, बहुत सारी अफवाहें हैं, बहुत सारी गलतफहमियां फैली हुई हैं। कैसे आपको प्रोसेस करना है, कैसे आप एक चिल्ड्रन को अडॉप्ट कर सकते हैं, पूरी जानकारी मिलेगी आज आपको इस वीडियो में। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों ये Adoption होता क्या है। Adoption का जनरल मीनिंग अगर देखा जाए दोस्तों तो इसका मतलब होता है कि legal transfer of the custody of a child. जैसे ही कस्टडी वहाँ पर चाइल्ड की आपको ट्रांसफ़र होती है, वैसे ही उससे रिलेटेड जितने भी राइट्स हैं, उससे रिलेटेड जितने भी डिसीजन हैं, सारे लेने का फैसला आपके पास आ जाता है। उसके राइट्स वगैरह सब आप डिसाइड करते हैं। जनरली हमने देखा है ऐसे पेरेंट्स जिनको बच्चे नहीं हो रहे हैं, या फिर ऐसे पेरेंट्स जो इन्होंने अपने बच्चों को छोड़ दिया है, या फिर जिनके पेरेंट जनरली हम देखते हैं दोस्तों कि कुछ पेरेंट्स ऐसे होते हैं जो अपने बच्चों को या गर्ल चाइल्ड होने के बाद उनको ऑर्फनेज में छोड़ देते हैं या उनको मेंटेन नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे केसेस में इनका, इन बच्चों का Adoption होता है दोस्तों। इन बच्चों को Adoption करने के लिए आपको सबसे पहले अपने आप को रजिस्टर करना होता है। जो कारा एक एजेंसी है सेंट्रल गवर्नमेंट ने बनाई हुई है, वहाँ पर जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा और उसके बाद वहाँ से Adoption का प्रोसेस दोस्तों शुरुआत होता है। दोस्तों section 5 of Hindu Adoption and Maintenance Act 1956 में प्रोविज़न बताए गए हैं कि आप चिल्ड्रन को कैसे अडॉप्ट कर सकते हैं। सबसे पहले जो क्राइटेरिया है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, उसके बारे में बात करेंगे, क्या कंडीशंस आपको फुलफिल करनी होंगी दोस्तों। सबसे पहली कंडीशन होती है दोस्तों कि parent should be stable for Adoption. It stable होने का मतलब होता है दोस्तों कि अनसाउंड माइंड नहीं होना चाहिए या किसी तरह की ऐसी प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए घर में जिसके कारण वो बच्चे को अडॉप्ट ना कर पाएँ, या बच्चे को अगर अडॉप्ट करते हैं और उसके लिए फैमिलियर नहीं है वो माहौल, तो इस केस में फिर Adoption नहीं दिया जा सकता है। दूसरी बात जो होती है दोस्तों वो होती है कि पेरेंट्स को इकोनॉमिकली, फिजिकली और मेंटली तीनों तरह से स्टेबल होना चाहिए और इसके साथ साथ उनके फाइनेंसेस भी स्टेबल होना चाहिए अगर वो किसी चिल्ड्रन को अडॉप्ट करना चाहते हैं। तीसरी बात होती है कि पेरेंट्स को मैरिड होना ज़रूरी है। अगर अनमैरिड कपल है तो वो किसी भी बच्चे को अडॉप्ट नहीं कर सकते, भले ही वो कपल है, as a live in relationship में रह रहे हैं वहाँ पर, तो भी वो बच्चे को दोस्तों अडॉप्ट नहीं कर सकते हैं। हाँ, लेकिन 2010 के बाद एक अमेंडमेंट आया है जिसके हिसाब से एक सिंगल मदर जो है वो एक बच्चे को अब अडॉप्ट कर सकती है दोस्तों। बट एक जो सिंगल मेल होता है या आप कह सकते हैं जो पति है वो अकेले कभी भी चिल्ड्रन को अडॉप्ट नहीं कर सकता है। इसके प्रोविज़न अभी नहीं आए हैं इंडिया में, आप सिंगल Adoption नहीं कर सकते हैं। चौथी बात आती है दोस्तों कंपोजिट एज के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये कंपोजिट एज का प्रोविज़न दिया हुआ है कि अगर आप कंपोजिट एज के प्रोविज़न को फॉलो नहीं कर रहे हैं या क्राइटेरिया को मीट आउट नहीं कर रहे हैं दोस्तों, तो वहाँ पर ऐसे केसेस में फिर आपको Adoption नहीं मिल सकता है। अगर हम जनरली बात करें कि 1 से 4 साल तक का बच्चा है तो उसके लिए जो कंपोजिट एज है कपल की वो हुई है 90 ईयर्स। मतलब एक स्पाउस को मिनिमम 45 ईयर्स का होना ज़रूरी है या 45 ईयर्स से एक स्पाउस की उम्र ज़्यादा हो सकती है। टोटल एज उनकी 90 ईयर्स से ज़्यादा होना चाहिए, तो फिर वो 1 से 4 साल तक के बच्चे को अडॉप्ट कर सकते हैं दोस्तों।
दूसरी कंडीशन ये है दोस्तों कि अगर चार से आठ साल तक का बच्चा है तो वहाँ पर फिर कंपोजिट एज बढ़कर हो जाती है हंड्रेड ईयर्स। हंड्रेड ईयर्स एज है तो एक ईच स्पाउस की फिफ्टी ईयर्स हो सकती है या किसी स्पाउस की ज़्यादा हो सकती है और एक की कम भी हो सकती है दोस्तों। और आठ से अठारह साल के अगर बच्चे को आपको अडॉप्ट करना है तो कंपोजिट एज मिनिमम जो है वो एक सौ दस साल दी गई है दोस्तों। नेक्स्ट बात करते हैं एज डिफरेंस के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक और क्राइटेरिया है। इसमें ये बताया गया है दोस्तों कि अगर बच्चा है तो उससे पेरेंट्स की उम्र 25 साल हमेशा ज़्यादा होना चाहिए या 25 साल का डिफरेंस हमेशा होना ज़रूरी है। ये मिनिमम क्राइटेरिया है Adoption के लिए। इसके बाद अगर किसी कपल के पास ऑलरेडी थ्री चिल्ड्रंस है तो उससे ज़्यादा वो अडॉप्ट नहीं कर सकते हैं। ये लास्ट कंडीशन है हमारा कि अगर आपके तीन चिल्ड्रन हैं या तीन चिल्ड्रन से ज़्यादा हैं तो फिर आप Adoption नहीं कर सकते हैं। मिनिमम दो चिल्ड्रन हैं आपके तो आपका Adoption हो सकता है, एक चिल्ड्रन है Adoption हो सकता है, अगर कोई भी बच्चे नहीं है तो भी Adoption हो सकता है, बट अगर तीन से ज़्यादा हो रहे हैं तो आप Adoption नहीं करते। तो दोस्तों ये थी जानकारी Child Adoption के बारे में इंडिया में कैसे आप चाइल्ड का Adoption करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको हमारे नए वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे।